तो दोस्तों कैसे हो आप लोग? तो भाई साहब एक वीडियो में नई में हमारा फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। अगर आप नए हैं तो भाई साहब वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना, बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है। हमारे सामने जो ये गाड़ी खड़ी है रेनॉल्ट की Triber top model है। टॉप मॉडल का पूरा रिव्यू करने वाले हैं, detail review one by one करके सारी चीज़ें इसके बारे में एक्सप्लेन करेंगे। एक्स शोरूम कितने रुपए में पड़ जाती है, mileage कितना देती है ये आपको, क्या क्या फीचर्स इसमें मिल जाते हैं। 7 SEATER Car है, 7 SEATER साथ होने के क्या क्या कंफर्टेबल चीज़ें इसके अंदर आपको मिल जाती हैं और क्या क्या स्पेसिफिकेशन, क्या क्या नेगेटिव, क्या क्या पॉजिटिव होने वाले हैं, बहुत सारी बातें हम इस वीडियो में करने वाले हैं। अगर आप Renault Triber खरीदने का सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपको ज़रूर इन्फॉर्मेशन देगी और अगर या फिर आपका कोई भी दोस्त या आपका कोई भाई खरीदने के लिए सोच रहा है तो उनको ज़रूर शेयर कीजिएगा और चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। तो भाई साहब फ्रंट से, फ्रंट की प्रोफाइल से बात करेंगे गाड़ी की, फ्रंट से सारी चीज़ें हम इसकी एक्सप्लेन करेंगे। यहाँ पे टॉप मॉडल है, प्रोजेक्टर मिल जाता है और जिसका बेस मॉडल है उसमें भी आपको प्रोजेक्टर देखने के लिए मिल जाता है। जो इसकी लाइट्स हैं डीआरएल प्रोजेक्टर लो बीम के लिए, हाई बीम के लिए यहाँ पे ये रिफ्लेक्टर और यहाँ पे नीचे एक यहाँ रिवर्स पार्किंग मिल जाती है, स्टॉप लैम्प, ठीक है। ये है पूरा लाइटिंग का सेटअप और यहाँ पे इस तरीके का कुछ यहाँ पे स्पेस मिल जाता है। ये वाला है और जो क्रोम आप इस पे देख रहे हो ये कंपनी से ही आता है, एक्सेसरीज का कोई भी पार्ट नहीं है, बीच में लोगो मिल जाता है। 3 यहाँ पे स्लाइटिंग क्रोम की ये ग्रिल मिल जाती है देखने के लिए जो कि बहुत ज़्यादा बढ़िया लगती है। नीचे एक स्क्लिप प्लेट चौदह सौ सतासी एम एम की इसकी चौड़ाई है गाड़ी की, यानी कि चौड़ाई मतलब भाई साहब विड्थ देख रहे हो कितनी ज़्यादा बढ़िया मिलती है। वहीं साइड से बात करेंगे गाड़ी में, गाड़ी की जो साइड से देखो भाई साहब चौ छब्बीस सौ छत्तीस, चौबीस नहीं, छब्बीस सौ छत्तीस एम एम का इसमें व्हील बेस मिलता है आपको देखने के लिए। वहीं one eighty two M M का ग्राउंड क्लियरेंस। तो भाई साहब व्हील बेस देखो, 7 SEATER बनती है गाड़ी। 15 इंच के इसमें व्हील, व्हील का साइज़ मिल जाता है, बिल्कुल सिंपल व्हील मिलने वाले हैं। व्हील का जो साइज़ रहेगा one eighty five sixty five R fifteen का साइज़ रहेगा। यहाँ पे बिल्कुल प्लेन व्हील मिलने वाले हैं और स्टील रिम के खर्चे में ही कंपनी आपको अलॉय डिज़ाइन वाले यहाँ पे व्हील कैप दे देती है। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा बढ़िया बना देती है। क्लाइटिंग है और यहाँ पे ये जो आप पार्ट देख रहे हैं ये एक स्टिकरिंग का पार्ट है, ठीक है। ये कोई मतलब बॉडी का प्लास्टिक का कोई यूज़ नहीं किया गया मटेरियल में, तो ये उसका स्टीयरिंग का पार्ट है। और यहाँ पे पी भी हो जाती है। जो इसकी चाबी है ये बड़ी प्रीमियम वाली दी गई है भाई साहब, इस तरीके की रिमोट की दी गई है जो कि बहुत ज़्यादा बढ़िया। गाड़ी के पास आप जाते हैं लोग और दूर जाएंगे तो ये लोग पास आके अनलॉक हो जाती है अपने आप ही, ये करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, ये ज़्यादा बढ़िया काम हो जाता है। सी पिलर बी पिलर बिल्कुल ब्लैकआउट, ऊपर रेफरल मिल जाती है। भाई साहब 50 किलो वजन कैपेसिटी कैरिंग करने की इसकी संभावना उपस्थित है, यानी कि 50 किलो कैरी करती है। ओ आर बी एम पे यहाँ पे इंडिकेटर की प्लेसमेंट पी पी होती रहती है। ये आप दूर जाओगे गाड़ी लॉक हो जाती है, पास जाओगे अनलॉक हो जाएगी। पीछे आपको ड्रम ब्रेक ही देखने के लिए मिलेंगे, आगे डिस्क और पीछे ड्रम। वहीं पीछे की प्रोफाइल की बात करेंगे, ये है हमारा पीछे का पूरा लुक। ट्राइबर के यहाँ पे नंबरिंग लेटर्स मिल जाते हैं, नीचे कैमरा, बीच में एक लोगो और यहाँ पे ट्राइबर की प्लेसमेंट मिल जाती है, जो कि ट्राइबर इसका नाम यहाँ से रखा गया है। ये पूरा का पूरा पीछे का लुक निकल के आता है हमारा गाड़ी का। और यहाँ पे भाई साहब इसमें डिफोगर, वाइपर, ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। ऊपर वहीं नज़र मारेंगे आप इसके, वहाँ पे हाई माउंटेड स्टॉप लैंप ऊपर आपको देखने के लिए वहाँ पे मिल जाएगा और उसके बाद वॉशर की यूनिट भी है, तो ये चीज़ बढ़िया मिल जाती है। और नीचे बम्पर पे आप प्लेस करेंगे तो वन टू थ्री यानी कि तीन तीन रिवर्स पार्किंग सेंसर्स के ऑप्शन आपको नीचे देखने के लिए मिल जाते हैं। ये चीज़ बढ़िया। और यहाँ देखो आप भाई साहब, इसकी डिग्गी यहाँ से बिल्कुल नीचे से नीचे से ओपन होती है, बिल्कुल जो इसकी डिग्गी का साइज़ है ना बड़ा पतला दिया गया है, तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा बढ़िया हो जाती है। 7 SEATER गाड़ी है और भाई साहब स्पेस के मामले में बहुत बढ़िया। 40 लीटर की कैपेसिटी वाला फ्यूल फिलर इसमें आपको देखने के लिए मिल जाएगा। अब थोड़ी सी बात करेंगे भाई साहब अंदर से। तो भाई साहब अंदर चलेंगे, अंदर से बात करेंगे। उससे पहले मैं Ex showroom price बता देता हूँ आपको, जो कि मैंने नहीं बताया। आठ लाख पैंतालीस हज़ार रुपये Ex showroom price है, वहीं नौ लाख सत्तर हज़ार रुपये इसके ऑन रोड प्राइस पड़ जाते हैं। वहीं चलते हैं अब, अब अंदर से बात करेंगे। पहले आपको चाबी के बारे में दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखो चार इसमें बटन्स मिलते हैं, लॉक, अनलॉक का, ठीक है, ये दो बटन हो गए, ये वाला लाइट का है, हेडलैम्प्स ओपन हो जाएंगे और यहाँ से बूट आपका अनलॉक हो जाएगा। तो चार बटन इसमें दिए गए हैं। अब चलते हैं थोड़ा सा अंदर। ये हमने गेट खोल दिया, डबल टोन कलर में ये चीज़ मिल जाती है। एक क्रीमिश कलर के इस तरीके की फिनिश यहाँ मिल जाएगी देखने के लिए, बढ़िया है। विंडो के कंट्रोल्स यहाँ मिल जाते हैं अप डाउन के, और यहाँ पे ओ आर बी एम को कंट्रोल आप यहाँ से देख कर सकते हैं, बटन दिया हुआ है। नीचे आपको बोतल होल्डर, दो दो बोतल होल्डर के स्पेस मिल जाते हैं और बराबर में स्पीकर की प्लेसमेंट, चार स्पीकर मिलते हैं इसके अंदर चारों डोरों पे, ठीक है भाई साहब। अब चलते हैं अंडर थाई सपोर्ट देख लो कितनी बढ़िया है। अब देखो खुद ही। और भाई साहब एक चीज़ देखो, यहाँ एयर बैग की प्लेसमेंट है दो, यहाँ पे तीन और यहाँ पे चार, चार एयर बैग आपको यही देखने के लिए मिल जाते हैं। सीट हाइट इसकी जो हेडरेस्ट है वो आपके फिक्स रहेंगे, पीछे वाले एंड रो तक आपके एडजस्टेबल ही मिलेंगे, पीछे तक वाले, ठीक है। यहाँ से हाइट एडजस्टमेंट सीट्स मिल जाती हैं, ये कर सकते हैं। अब अंदर बैठ के बात कर लेते हैं गाड़ी के। सबसे चीज़ बढ़िया पुश स्टार्ट बटन, भाई साहब यहाँ देखो क्या प्लेसमेंट दी गई है इसकी, अलग ही अलग ही फील करा रही है गाड़ी। पुश स्टार्ट स्टॉप बटन यहाँ पे दिया गया है। ओपन कर लेते हैं इसको, पहले ऑन करेंगे, इग्निशन ऑन करेंगे अपना, फिर बात करेंगे हम इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की। तो भाई इतना कलरफुल रंगीन मिजाज वाला यहाँ पे हमारा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, कलरफुल, ये ब्लू कलर की लाइनिंग इसमें आती है। पहले वाले मॉडल्स में सिर्फ वाइट कलर की लाइनिंग देखने के लिए मिलती थी, यहाँ पे ब्लू कलर की पूरी सराउंडिंग मिल रही है। और यहाँ पे इतने सारे फीचर जो कि आपको स्क्रीन पे ही शो हो रहे हैं, ये चीज़ बहुत बढ़िया है। इसमें आपको देखो टी पी एस भी दिया गया है, यानी कि जो आपकी टायर मॉनिटरिंग फीचर्स प्रेशर वो आपको बता देता है कि हवा इसमें कम है ज़्यादा है, देखो यहाँ पे बता रहा है। और यहाँ पे ये डंडी दी गई है, ये पुराने वाली फील कराती है, तो इसको आप दबा के यहाँ से काफ़ी सारी चीज़ें इन्फो चेंज करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, ठीक है। और बाकी सारे जो हैं वो देख रखे हैं आपकी स्क्रीन पे ही दिख रहे हैं। यहाँ पे भाई साहब जो इसका स्टेयरिंग है वो आपको सिर्फ टिल्ट मिलेगा, टेलीस्कोपिक नहीं है। एडजस्टमेंट इसकी सिर्फ ऐसी मिलेगी, सिल्वर कलर की फिनिश है और कोई भी इसमें कवरिंग नहीं है, ठीक है। यहाँ से आप इंफोटेनमेंट भी कंट्रोल कर सकते हैं, इंफोटेनमेंट कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ से देखो वॉल्यूम के हैं और यहाँ पे आप आवाज़ ज़्यादा करके और ये कंट्रोल यहीं से सारी चीज़ें कर सकते हैं। इधर लाइट्स के कंट्रोल, इधर वाइपर्स के कंट्रोल्स, ये सारी चीज़ें हो गई। और अब आ जाते हैं इंफोटेनमेंट पे। ये जो बीच का कंसोल है भाई साहब, इसमें मिल जाता है आठ इंच का इंफोटेनमेंट डिस्प्ले। तो एक चीज़ इसमें खास है बहुत ज़्यादा, वो चीज़ मैं बताऊंगा आपको, ये एलजी ने मैन्युफैक्चर किया, एलजी ने बनाया है। यानी कि एलजी की साउंड कैपेसिटी तो भाई साहब आपको पता, तारीफ़ करने की ज़रूरत ही नहीं है उसकी, तो साउंड उसका कितना बढ़िया होगा। और यहाँ पे आपको इस तरीके के काफ़ी सारे Android Auto Apple CarPlay connected मिल जाते हैं। और यहाँ पे यहीं से इसको आप ऑटो ऑन ऑफ करो, यहाँ पे वॉइस कमांड का बटन दिया गया है। ये चीज़ देखो कितनी शानदार बना देती है गाड़ी, 7 SEATER गाड़ी कम बजट में। यहाँ पे कुछ बटन्स मिल जाते हैं पार्किंग का, और यहाँ पे बराबर वाला हज़ार लाइट का हमारा मिल जाता है, ये वाला कुछ वाइपर्स का, और ये वाला हमारा मिल जाता है ट्रैक्शन का। एक चीज़ और बता दूँ, इसमें traction, A B D, E B S, E S P, hill hold, ये सारी चीज़ें इसमें दी गई हैं। तो और भी ज़्यादा बढ़िया हमारी सेफ्टी फीचर गाड़ी हो जाती है। एसी हमारा मैनुअली है यार, अगर ऑटोमेटिक मिल जाता तो शायद बहुत बढ़िया हो जाता, बट ये भी अच्छा लग रहा है। यहाँ पे छोटा मोटा स्पेस और यहाँ पे एक यूएसबी का चार्जर और यहाँ पे छोटा मोटा स्पेस और भी फ़ोन वगैरह रखने के लिए। अब ऑक्स की भी अंदर दी गई है कनेक्टिविटी। 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन यहाँ से आपको मिल जाता है देखने के लिए, और यहाँ से बैक कैमरा भी देख सकते हैं आप। यहाँ से सारी चीज़ें दी गई हैं। और इसकी जो गाइडलाइन है, गाइडलाइन मूव नहीं कर रही है, सिर्फ स्ट्रेट है तो गाइडलाइन नहीं है। आर्म रेस्ट इसमें आपको मिलता नहीं है, आर्म रेस्ट की जगह ये खास फीचर मिलता है। ये देखो भाई, पूरी की पूरी इसमें आप बोतल रख सकते हो, कूल रहने वाली है, टेम्परेचर पे बढ़िया एकदम। तो ये कितना सेफ्टी वाला फीचर है। बोतल यहाँ पे पूरी आ जाती है, एक बोतल आप आराम से छिपा के रख सकते हो। टू कप होल्डर मिल जाते हैं, स्पेस यहाँ भी आपको मिल जाता है। यहाँ देखो भाई साहब, ग्लोव बॉक्स नीचे, ऊपर एक सेकंड ग्लोव बॉक्स की रो मिल जाती है, ये चीज़ बढ़िया। सन ग्लास होल्डर भी इसमें आपको यहीं देखने के लिए मिल जाएगा। अंदर देखो कितनी डेप्थ है, या सन ग्लास होल्डर बराबर में भी एक छोटा सा स्पेस है, तो इस स्पेस के मामले में बहुत ज़्यादा कंप्लीट फैमिली गाड़ी बनाई गई है। I R B M इसे मैनुअली कंट्रोल कर सकते हैं। लाइट इसकी थोड़ी मुझे पसंद नहीं यार, बड़ी और एलईडी हो जाती है ना, थोड़ा थोड़ा सा और अच्छा लगता है। यहाँ पे एक माइक की प्लेसमेंट और बराबर में इसके देखेंगे तो यहाँ पे सिर्फ एक कार्ड होल्डर ही मिलता है, ठीक है। बराबर में यहाँ पे मिरर मिल जाता है। तो भाई साहब ये है पूरा का पूरा माहौल। इसके एसी वेंट, एसी वेंट के भाई साहब तारीफ़ है, थ्रो बहुत अच्छी है और एसी के मामले में बिल्कुल 4 स्टार रेटेड गाड़ी है और दिल जीत लेने वाली गाड़ी है। तो एसी के मामले में भी पीछे वाली चीज़ देखते हैं, पीछे की जो हमारी रो होने वाली है ये ब्लैक आउट फिनिश यहाँ पे ब्लैक, और इसके नीचे आपका स्पीकर। यहाँ पे भाई साहब सीट्स, मैजिकल सीट्स हैं, इसकी मैजिक बताता हूँ। वो वाला देख रहे हो कंपार्टमेंट सीट का, और ये वाला कंपार्टमेंट, ये वाला यहाँ से आप इसको मैं बताता हूँ, देखो यहाँ से इस तरीके से पकड़ के आगे आप तो यहाँ से ये मैजिकल एडजस्ट कर सकते हो और इसको यहाँ से जाके थर्ड रो में आप आराम से इजीली जा सकते हो और लेग रूम भी पीछे बढ़िया मिल जाता है, आप यहाँ से अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो। यहाँ पे एक चार्जर के लिए मिल जाती है कनेक्टिविटी और यहाँ पे आप इसको एसी के थ्रू यहाँ से कम ज़्यादा कंट्रोल कर सकते हो। ये चीज़ बहुत बढ़िया है। यहाँ पे भाई साहब एसी वेंट यहाँ दिए गए हैं पिलर में, वहाँ भी और यहाँ भी। ये चीज़ बहुत बढ़िया है। ये सेकंड रो के लिए है, थर्ड रो के लिए भी अलग एसी वेंट दिए गए हैं। तो जो ये खास बात बन जाती है यार इसकी, वो पीछे से मैं दिखाता हूँ।
सीट्स देखो यहाँ से पूरी होल्ड करके यहाँ से आप थर्ड रो में घुस जाते हो, ठीक है। एक चीज़ और दिखाऊंगा, इसके ऊपर देखो एसी वेंट इस कंपार्टमेंट के लिए अलग दिए गए हैं, यानी कि अर्टिगा जैसी गाड़ी में भी ये चीज़ देखने के लिए नहीं मिल पाती है जो इसमें दी गई है। तो तीन रो हो गए, तीनों में ही एसी वेंट अलग अलग, और यहाँ से पीछे में आपको चार्जिंग के लिए पोर्ट दिया गया है और आप इसको एसी को यहीं से डायरेक्ट बंद भी कर सकते हो। ये चीज़ बहुत बढ़िया है। अब चलते हैं भाई साहब पीछे, मैजिक है तीसरा, तीसरा मैजिक है हमारा पीछे। ये देखो भाई साहब ग्राउंड, वो ग्राउंड कह रहा हूँ सॉरी, यहाँ पे स्पेस देखो कितना तगड़ा स्पेस मिलता है। ये सीट हमने गिराई, अब देखो ये सीट दोनों गिरा के कितना स्पेस बन गया। अगर हमारे पास सामान ज़्यादा है भाई साहब, यहाँ देखो सामान, मतलब अगर ये सीट हम खड़ी कर देते 84 लीटर का स्पेस, और अब जो गिरा के बन गया 520 लीटर का, नहीं साढ़े साढ़े पाँच सौ बीस लीटर का स्पेस। और यहाँ पे एक नया फीचर, पूरी की पूरी जड़ से निकल जाती है सीट। अब देखो साढ़े पाँच सौ लीटर का बूट स्पेस में आपको देखने के लिए मिल जाता है। और सीट बिल्कुल मैजिकल सीट्स बोलूँगा मैं तो इन्हें, बिल्कुल जड़ से ही निकल के आ जाती है। मतलब छोटा सा इसको कुंदा से दिया गया है, इसको नीचे से प्रेस करोगे पूरी की पूरी जड़ से सीट निकल के आ जाती है। अब अगर एक बात सोचो भाई साहब, अगर ये वाली जो सीट है इसको भी अगर कर दोगे तो यानी कि अब तो ये बन गया पाँच साढ़े पाँच सौ लीटर का बूट स्पेस, जो कि चौरासी एटी फोर लीटर का था, और इसको भाई साहब ऊपर कर दोगे तो ये पूरा का पूरा एक हमारा कंपार्टमेंट बन जाएगा बेड का। यानी कि भाई साहब उसको गिरा के हमारा मोटा मोटा साढ़े पंद्रह सौ लीटर का बूट स्पेस में मिल जाता है। अब कर लेते हैं भाई साहब इसकी थोड़ी सी इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में बात। भाई साहब इंजन इसमें हमारा ये वाला मिल जाता है, 1.0 लीटर का three cylinder triple nine C C वाला इंजन इसमें आपको देखने के लिए मिल जाता है, जो कि आपको सेवेंटी टू बी एच पी की पावर और 96 एन एम का टॉर्क आपको निकाल के देता है। यहाँ पे आपको traction control, hill hold, A B S, E B D सारी जैसी चीज़ें यहाँ पे फिक्स की हुई हैं। तो चलो ये सब कर लेते हैं बंद। भाई साहब सेफ्टी वाइज फीचर मैंने आपको गिना दिए, इसमें कितने सारे सेफ्टी फीचर मिल जाते हैं, चार एयरबैग मिलते हैं गाड़ी के अंदर। ये सारी चीज़ें 7 SEATER गाड़ी है बिल्कुल, और कंप्लीट 7 SEATER गाड़ी है, कंपनी ने ये बनाई है ट्रिपिंग के लिए, आपके एंजॉय के लिए बहुत ज़्यादा। और इसमें सारी चीज़ें उनको देखते हुए, नज़र में रखते हुए कंपनी ने मेहनत की है इस गाड़ी के ऊपर। प्राइस बहुत ज़्यादा अच्छे, 7 SEATER गाड़ी, फीचर लोडेड और बूट स्पेस और स्पेस के मामले में बहुत ही ज़्यादा बढ़िया। Safety feature wise four star rating गाड़ी है भाई साहब, 4 स्टार रेटेड गाड़ी है ग्लोबल एंड कॉप मार्केट में ये 4 स्टार रेटेड लेके। ब्रेकिंग सेफ्टी फीचर्स इसमें आपको कई सारे दिए गए हैं, जो कि मैंने आपको बताए हैं, कई सारे ब्रेकिंग फीचर्स इसमें आपको मिल जाते हैं। गाड़ी की कीमत फिर से बता देता हूं आपको, एक्स शोरूम आठ लाख पैंतालीस हज़ार रुपये, जो कि ऑन रोड आपको नौ लाख सत्तर हज़ार रुपये समथिंग आपको पड़ जाती है। तो कैसी लगी हमारी वीडियो भाई साहब? अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाना।